नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी मकर संक्रांति पर्व के बारे में। इसके पहले Asan Zindagi में इसके उपलक्ष्य में, मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में कई वीडियो दे चुके हैं। दान के लिए और जो भी विधि विधान है उस सब के लिए वीडियो दे चुके हैं। जो हमारे नए व्यूअर हैं उनके लिए है, उनके लिए मतलब जानकारी जो दे रही हूँ नया है, और बाकियों के लिए भी। सबसे पहले मकर संक्रांति पर्व का ढेरों सारी शुभकामनाएं, मंगल कामनाएं। आप सुखी रहें, संपन्न रहें और स्वस्थ रहें। और ठंड भगाने का जो भी गुड़, तिल, जो भी गर्म चीज़ें हैं वो आप बना के खा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि मकर संक्रांति पर्व हमेशा हर साल मतलब तिथि के अनुसार नहीं मनाया जाता। जैसे कि तमाम पर्व तिथियों के अनुसार ही मनाए जाते हैं। जैसे रक्षाबंधन सावन की पूर्णिमा में, होली फागुन महीने के पूर्णिमा में, इसी प्रकार से वट सावित्री जो व्रत मनाया जाता है तो वो दक्षिण भारत में मतलब कि महाराष्ट्र वगैरह में पूर्णिमा में मनाते हैं और बाकी सभी जगह भारत में अमावस्या मनाते हैं। तो उस प्रकार से कोई तिथि का बंधन नहीं है। मकर संक्रांति पर्व 15 तारीख को या 14 तारीख को, ये दो तारीखों में किसी भी एक तारीख को मनाया जाता है। जब सूर्य धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करते हैं उसी दिन को मकर संक्रांति मनाया जाता है। सूर्य भगवान जब मकर राशि में आते हैं यानी कि शनि के राशि में आते हैं, शनि यानी कि उनके पुत्र शनि जी, तो इसलिए ही जैसे कि पुत्र के घर पिता जाते हैं तो उनका आदर सम्मान किया जाता है। उसी उपलक्ष्य में तांबे के पात्र में, तांबा यानी सूर्य, सूर्य का प्रतिनिधित्व करता है तांबा, और तिल है भगवान शनि जी का पसंदीदा आहार भोजन। तो तांबे के पात्र में यानी कि सूर्य के गोद में शनि को रखा जाता है। तांबे के पात्र में शनि की पसंदीदा चीज़ तिल रख के ब्राह्मण को दान दिया जाता है या मंदिर में दान दिया जाता है। सभी पर्वों का विशेष एक महत्व होता है। उसी प्रकार से ये मकर संक्रांति पर्व जो है वो सूर्य देवता के आराधना के लिए भी विशेष माना गया है। जैसे कि महीने का दो पक्ष होता है, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। तो चंद्र के आधार पर महीने का दो पक्ष होता है, उसी तरह से सूर्य के आधार पर साल के दो भाग होते हैं, जैसे उत्तरायण और दक्षिणायन। तो छः महीना सूर्य उत्तरायण रहते हैं और छः महीना दक्षिणायन रहते हैं। जब सूर्य उत्तरायण आते हैं तो पृथ्वी के लिए और प्रकृति के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, शुभ होता है। वैसे सभी दिन शुभ ही होते हैं। तो सूर्य उत्तरायण यानी कि मकर संक्रांति के दिन जिसका दैव योग से मृत्यु होता है वो स्वर्ग में जाता है, यानी कि जन्म मरण के चक्कर से मुक्त हो जाता है। इसीलिए पितामह भीष्म जब तीर के सैया पर लेटे हुए थे तो वो इसी दिन को निश्चित किए थे, सुनिश्चित किए थे अपने प्राण को त्यागने के लिए। और ये पर्व माँ गंगा और सागर के मिलन का भी पर्व है। जैसे भगीरथ के जो साठ हजार पूर्वज थे वो उनको तारने के लिए माँ गंगा ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की दसवीं में अवतरित होती हैं हिमालय पर और भगवान शिव के आदेश पर भगीरथ के पीछे पीछे जाती हैं। यानी लगभग साढ़े सात आठ महीना लगातार पैदल चलते चलते गंगा सागर में गंगा जी जब मिलती हैं तो वो यही तिथि है, यानी मकर संक्रांति का ही तिथि है। इसी दिन माँ गंगा भगीरथ के साठ हजार पूर्वजों को तारी थी, यानी मोक्ष का उनको वरदान दी थी। भगीरथ के जो साठ हजार पूर्वज थे बहुत दिनों से वो प्रेत योनि में यहाँ वहाँ भटक रहे थे। भगीरथ जी बहुत प्रार्थना करके तप करके माँ गंगा को लाए। इसीलिए गंगा सागर में भी आज बहुत सारे लोग, यानी कि मकर संक्रांति पर बहुत बड़ा मेला लगता है और अपने पितरों का तर्पण करते हैं लोग। और जो गंगा सागर नहीं जा पाते वो गंगा सागर का स्मरण करके, ध्यान करके अपने पितरों का तर्पण किसी भी जलाशय में करते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ मकर संक्रांति विशेष अर्धरात्रि से मकर संक्रांति का जो शुभ समय है वो चालू हो जाएगा दो बज के पंद्रह मिनट से, और मतलब चौदह तारीख को अर्धरात्रि से मकर संक्रांति चालू हो जाएगा। पंद्रह तारीख को सूर्य उदय से लेकर सूर्य अस्त तक आप स्नान, दान और पंडितों को भोजन, हवन, पूजन ये सब कुछ कर सकते हैं। मकर संक्रांति पर विशेष गरीबों को ओढ़ने के लिए ऊनी वस्त्र या जो भी आपके यहाँ जो वस्त्र हैं पहनने वाला वो भी आप दे सकते हैं, यूज वाला वस्त्र भी दे सकते हैं। तांबे के पात्र में तिल, यानी कच्चा तिल, तांबे के पात्र में तिल करके विशेष दान दिया जाता है, जो कि मंदिरों में दान दिया जाता है कि कोई भी मंदिर हो। उसी तरह से इस पर्व पर विशेष चीज़ें जैसे कि तिल का लड्डू वगैरह भी बना के और कौआ को, यानी कि शनि का प्रतिनिधित्व करते हैं, कौआ को भी तिल का लड्डू बना के दान करना चाहिए, यानी कि उनको खिलाना चाहिए। तो मैं आपको बता रही हूँ मकर संक्रांति पर्व पर आप मतलब क्या विशेषताएं हैं। जिन बेटियों की शादी हुई है इस साल, तमाम उनके घर वालों की माताएं प्रश्न करती हैं कि जिनके यहाँ खिचड़वार, खिचड़ी या मकर संक्रांति विशेष मनाते हैं, उनके यहाँ खिचड़ी जाती है। यानी बेटी जैसे अपने ससुराल में है तो अभी खरमास चल रहा है तो ससुराल में ही है, अगर मायके में है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर बेटी ससुराल में है तो उनके यहाँ खिचड़ी जाती है। जिनके यहाँ ये चीज़ माना जाता है वो हमसे पूछिए, तो उनके लिए मैं बता रही हूँ कि खिचड़ी में क्या-क्या जाता है। जैसे मैं कई पर्वों में बताती हूँ दान देने के लिए कि दान के सबसे बेहतर पात्र होते हैं अपने भैने, भांजा, बुआ, बहन, बेटी।
सबसे पहले इनको दान दिया जाता है, उसके बाद अपने आस पड़ोस में जो ज़रूरतमंद हों उनको दान दिया जाता है। ब्राह्मण को तो दान दिया जाता है, ब्राह्मण को दान देना ही चाहिए, ज़रूरतमंद को पहले दान देना चाहिए। तो बेटी के यहाँ भाई खिचड़ी लेकर जाते हैं। ऐसे हमारे यहाँ भी जो बहुएं आई थी मिर्ज़ापुर से, बनारस से, भदोही से, मतलब कि वहाँ उधर से जो भी आती थी, तो उनके यहाँ भी खिचड़ी आता था, तीजा आता था, हम लोग भी देखते थे। तो क्या क्या आता है, जैसे खिचड़वार पर्व में हमारे बनारस तरफ, उत्तर भारत तरफ काफ़ी मनाते हैं और काफ़ी चीज़ें मिष्ठान बनाते हैं घर में। जैसे आटे की ढूंढी जो कि शुद्ध घी में भूज के बनाते हैं, और जो लाई मुर्रा होता है उसको अपने मतलब आसपास के जो भुंजवा होते हैं वहाँ काफ़ी भीड़ लगती है, उसको भुंजा के बनाते हैं। और जोंधरी का लावा, जैसे पॉपकॉर्न होता है वैसे जोंधरी का लावा होता है, उसमें भी गुड़ का पाक डाल के बनाते हैं। तिल का लड्डू बनाते हैं, मगदल बनाते हैं, जो कि मैं एक वीडियो भी दी हूँ मूंग का मगदल बनाना, उसको भी बनाते हैं। और बेसन का सेव करके उसका लड्डू भी बनाते हैं गुड़ का। ये सब चीज़ें पकवान जो बना सकें, आजकल कोई नहीं बना रहा है, सब रेडीमेड खरीद लेते हैं, कोई बनाने के लिए फुर्सत ही नहीं है। पहले के जो माताएं रहती थी वो बनाती थी। बहुत हुआ तो काले तिल का लड्डू बना लिए, बस हो गया, उतने में गंगा नहा लेते हैं। जो भी मिष्टान आप बना सकें उसको बना लें। फिर खिचड़ी, खिचड़ी का महत्व ही है कि चावल और दाल, उड़द की दाल और चावल। जैसे कि एक किलो चावल है तो उसमें लगभग एक पाव या तीन सौ ग्राम तक दाल भी मिला देते हैं, इस प्रकार से भी मिला दें। नमक, एक पैकेट नमक ले लें, एक पाव हल्दी का पैकेट ले लें और शुद्ध घी, ये मैं बेटी के यहाँ भेजने के लिए बोल रही हूँ। शुद्ध घी जो भी बन सके, बन सके यानी पैक में जो आता है एक किलो, आधा किलो, एक पाव, जितना भी आप दे सकें घी ले लें। और उसके अलावा जैसे आप खिचड़ी दिए, खिचड़ी ज़्यादा मात्रा में मिला के देंगे तो हो सकता है उनके यहाँ उपयोगी न हो या खिचड़ी लोग न खाएं, कभी कभार खाते हैं। तो माताएं ऐसा भी करती हैं कि चावल थोड़ा सा खिचड़ी मिला के अलग से दे देती हैं और चावल अलग से, यानी कि जैसे कि एक बोरी, दो बोरी जो भी आपके यहाँ है अगर, तो चावल और जो पैक में झोलों में दाल आता है अच्छी क्वालिटी का, अरहर का दाल, उड़द की दाल, ये सब दालें भी दे दें। दालों के अलावा जैसे कि <laughs> हम अपने यहाँ रहते थे, हमारे पिताजी सब्जियाँ बहुत लगाते थे तो सब्जियाँ भी लाते थे। जो भी सब्जियाँ हैं लगाए हैं आप घर में हैं तो घर में नहीं, बाज़ार में काफ़ी सब्जियाँ उपलब्ध हैं इस समय। जैसे पत्ता गोभी, फूल गोभी, भाटा, गाजर, मूली, धनिया पत्ती, गांठ गोभी, मटर, जो भी सब्जियां हैं, पत्ते वाले सब्जियां ज़्यादा न ले जाएं क्योंकि पत्ते वाली सब्जियां ख़राब होने लगती हैं। फिर भी थोड़े बहुत पालक, मेथी भाजी, ये भी सब्जियां ले सकते हैं इतनी मात्रा में कि दो चार छः दिन चले फ्रिज में रख के, तो सब्जियां भी ले लें। उसके अलावा फल भी, पंच फल यानी पांच प्रकार के फल, सब्जियां भी पांच प्रकार की ली जाती हैं, पर जो भी उपलब्ध आपको दिखे वो ले सकते हैं। उसके अलावा बेटी के यहाँ कुछ ओढ़ने और बिछाने का, जैसे हम बताते हैं ऊनी वस्त्र दान देने के लिए, तो बेटी के यहाँ भी ओढ़ने और बिछाने का कुछ भी कंबल वगैरह जो आजकल बाज़ार में उपलब्ध हैं उनको भी दे सकते हैं। भाई लेकर जाते हैं और खिचड़ी देकर चले आते हैं। तो ये सब चीज़ें देखिए जिसमें कि शुद्ध घी विशेष है, क्योंकि जब खिचड़ी हम बनाते हैं तो उसमें शुद्ध घी डाल के खाते हैं। हो सके तो जैसे कि किसी भी चीज़ का, आम का, नींबू का, जो भी आपकी बेटी पसंद करती हो, एक आध डिब्बे अचार भी भेज देते हैं, एक आध पैकेट पापड़ भी मूंग का भेज देते हैं, जो कि खिचड़ी के साथ खाया जाता है। घी, अचार, पापड़, सलाद, ये सब चीज़ें, सब्जियों में टमाटर वगैरह सब भेज देते हैं। तो ये मैं आपको बताई हूँ जो हमारी माताओं का प्रश्न था कि बेटी के यहाँ खिचड़ी में क्या भेजें। उसी तरह से जैसे कि जो पोहा होता है, चूड़ा वगैरह, वो भी आप कुटवा के घर में हो अगर तो, या तो ख़रीद के दे सकते हैं। और एक तांबे की थाली, जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि तांबे के पात्र में तिल करके दान देते हैं, वैसे एक तांबे की थाली और अलग एक पात्र में तिल भी भेजवाएं, जो कि भाई वहाँ पर जाके तांबे की थाली में तिल करके बहन को या उनके घर में जो भी बड़े सियाने हैं उनको देकर पाँव छू लें। तो मैं आपको बताई हूँ और ये भी बताई हूँ कि चौदह तारीख को, चौदह तारीख रात्रि दो बज के पंद्रह मिनट से मकर संक्रांति शुरू हो जाएगा। शुभ मुहूर्त पंद्रह तारीख को सूर्य उदय से सूर्य अस्त तक विशेष है। इस समय में आप दान पुण्य, स्नान, पूजा पाठ, हवन सब कुछ कर सकती हैं। तो मैं आपको बताई हूँ मकर संक्रांति विशेष, और ऐसे ही आगे भी वीडियो देती रहूँगी। आप सभी हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।